हाय एवरीवन, आज के सेशन में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट पर चर्चा करेंगे, जो कि झारखंड हाई स्कूल 2016 से संबंधित जो नियुक्ति है JSSC TGT 2016, उससे संबंधित हम लोग यहाँ पर जो नोटिस जारी किया गया है, ऑफिशियल नोटिस है जेएसएससी की वेबसाइट पर, उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। और बहुत सारे छात्र अभी भी कन्फ्यूज़न हैं, जैसे कि कोई छात्र ऐसे मिल रहे हैं जिनका रोल नंबर पहले के लिस्ट में आया था लेकिन वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं करा सके, या तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाएं लेकिन वो डिस्ट्रिक्ट चयन नहीं कर पाएँ, तो इस वजह से उनका फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम या रोल नंबर नहीं आ रहा है। तो उनके लिए क्या करेंगे, तो उस पर भी हम लोग आज विस्तार से चर्चा करेंगे। पहले पहले हम लोग देख लेते हैं कि जो जो ऑफिशियल नोटिस जारी किया गया है जेएसएससी के द्वारा, उसको हम लोग यहाँ पर एक बार देखते हैं। जेएसएससी की वेबसाइट पर ये सारी नोटिस मिलेंगे, आप यहाँ पर देख सकते हैं। पिछला वीडियो में भी हमने यहाँ पर जो शॉर्ट शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट का संस्कृत का जो जारी हुआ था उसको हमने चर्चा किया था। कॉमर्स का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया था, उसको भी हमने डिस्कस किया था कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कॉमर्स के छात्रों को कुछ रोल नंबर जो जारी किया गया था उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए एक स्पेसिफिक डेट को जाना है। अगर हम इसको देखें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो कॉमर्स का जो था, कॉमर्स के अलावा आप यहाँ पर देखिएगा तो कुछ यहाँ पर कैंसिलेशन किया गया था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। एक्चुअली क्या हुआ था कि जो संस्कृत विषय है, संस्कृत विषय में कुछ छात्रों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया था, लेकिन जो चीज़ें डॉक्यूमेंट में मांगी गई थी जेएसएससी के द्वारा, हो सकता है कि वो नियम में शामिल हो या नहीं हो, लेकिन जेएसएससी के द्वारा मायने जो रखा गया था वो उनको प्राप्त नहीं हुआ था, इसलिए उसको कैंसिल कर दिया गया था। तो उसके लिए भी एक अलग से लिस्ट जारी किया गया था कि किन किन छात्रों का रोल नंबर जो है यहाँ पर कैंसिल किया गया था। ये जेएसएससी का वेबसाइट जो है बहुत ज़्यादा मतलब बिजी है कुछ दिनों से, आप देखिएगा तो बहुत सारे फॉर्म भरे जा रहे हैं, कुछ नए अपडेट को लेकर, नया नोटिफिकेशन को लेकर, नया विज्ञापन को लेकर, तो थोड़ा ये स्लो है, लेकिन इसमें ट्राई कीजिएगा, खुलेगा। मॉर्निंग टाइम में खुलता है या फिर रात में बारह बजे के बाद बहुत ही आसानी से खुल जाता है। बाकी दिन भर ये थोड़ा दिक्कत के साथ ये खुलता है। बहुत सारे छात्र उसके लिए भी परेशान रहते हैं कि सर वेबसाइट खुल ही नहीं रहा है, फॉर्म कैसे भरें, अप्लाई कैसे करें, डिस्ट्रिक्ट का चयन कैसे करें। देखिएगा तो ये कल एक नोटिस जारी हुआ है, कल परसों, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट चयन के रिगार्डिंग मैथमेटिक्स और फिजिक्स के लिए, डिस्ट्रिक्ट चयन के रिगार्डिंग मैथमेटिक्स और फिजिक्स के लिए आपके साथ हम चर्चा करते हैं क्या है उसमें।
ये रहा नोटिस गणित एवं भौतिकी विषय के छात्रों का जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो चुका है, उनको अब डिस्ट्रिक्ट चयन करना है। डिस्ट्रिक्ट चयन करने के लिए यहाँ पर तिथि भी दी गई है कि 24 जून से जो है 26 जून के बीच में जो है डिस्ट्रिक्ट का चयन करना है। ये जो आप नोटिस देख सकते हैं, ये 24 जून को ही जारी हुआ और 24 जून से ही प्रारंभ हो गया है। थोड़ा जैसे ही फास्ट है, उसको करना चाहिए कि हाँ एक दिन का समय देना चाहिए। अब यही चीज़ बहुत सारे छात्रों के पास ये इन्फॉर्मेशन नहीं पहुंच पाता है। हमारी भी कोशिश होती है, जैसे कल ही नोटिस ये जारी हुआ है, हमारी कोशिश थी क्योंकि कल क्लासेस बहुत सारे रहते हैं, तो इसीलिए हम आज यहाँ पर सुबह ही सुबह आपके साथ ये चर्चा कर रहे हैं ताकि आप या फिर आपके फ्रेंड सर्कल में जो भी है उनको ज़रूर बता दें, जिससे कि समय रहते भर में वो अपना जो डिस्ट्रिक्ट चयन करना है वो आसानी से चयन कर सके, वरना फिर बाद में उनको फिर ये ऑप्शन नहीं मिलेगा। कल भी एक छात्र फ़ोन किए थे जो बोल रहे थे सर कि हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ लेकिन हमने डिस्ट्रिक्ट चयन नहीं किए थे, लिस्ट में मेरा रोल नंबर भी था, अब क्या करें, जेएसएससी कुछ बोलता ही नहीं है। हमने बस एक सलाह यहाँ पर उन छात्रों को सलाह बस इतना देना चाहेंगे कि अगर मिस हो गया है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं कर पा पाएँ या फिर डिस्ट्रिक्ट चयन नहीं कर पाएँ, तो ऐसे में पॉसिबिलिटीज़ तो नहीं होती है कि आगे क्या होगा, क्योंकि अब सब सारे लिंक ब्लॉक हो जाते हैं, अब तो कुछ यहाँ पर ऑनलाइन नहीं कर सकते हैं। तो इसका एक तरीका ये है कि आप जाकर जेएसएससी ऑफिस में, फ़ोन पर नहीं, बहुत सारे लोग बोलते हैं सर फ़ोन करते हैं, ईमेल करते हैं, कोई रिप्लाई नहीं आता, बिल्कुल नहीं आएगा। अगर फ़ोन उठ भी गया तो कोई स्टाफ उठाता है, कुछ भी चीज़ें आपको जेन्युइन रिप्लाई नहीं मिल पाएगा। इसीलिए ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि आपके भविष्य का सवाल है। इसीलिए आप क्या कीजिएगा कि जेएसएससी ऑफिस में चले जाइएगा और ख़ासकर जो वहाँ के जो हेड हैं या फिर जो अध्यक्ष हैं उनसे एक बार ज़रूर मिलिएगा। कुछ चीज़ें अगर उनके बस में होगी तो बिल्कुल वो आपकी सहायता ज़रूर करेंगे। ये चीज़ें ज़रूर उपाय एक रूप में, विकल्प के रूप में रखिएगा। आप यहाँ पर <coughs> देख सकते हैं गणित और भौतिकी के लिए यहाँ पर ये विकल्प उनको चुन चयन करना है। यहाँ पर देखिए ये नहीं खुल रहा है, ये कॉमर्स का था, ये कॉमर्स का तो पहले ही हम चर्चा कर लिए हैं। यहाँ पर ये खुला हुआ है, देख लेते हैं। इसका भी डिस्ट्रिक्ट का चयन करना शायद चौबीस या पच्चीस को, तेईस को ही था, इसका तो हो चुका है, बहुत पहले ही हमने चर्चा किया हुआ था। इसके अलावा और भी कोई नोट, लेटेस्ट नोटिस तो एक यहाँ पर संस्कृत का है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। दो नोटिस आपके लिए ज़रूरी है, एक पहला ये डिस्ट्रिक्ट चयन करना है मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स का, और संस्कृत के लिए जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए छात्रों को बुलाया गया है। अब बोलिएगा सर कि ये संस्कृत के छात्रों को क्यों बुलाया गया, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक नोटिस जारी हुआ था cancellation of document verification programme published on Sanskrit, मतलब संस्कृत का एक कैंसिल हो गया था, तो फिर से उसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया जाएगा ताकि जो छात्र घट रहे थे उनको पूरा किया जाए, पोस्ट वगैरह पूरा किया जाए, इसीलिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए उनको बुलाया गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि संस्कृत कितना तारीख का है ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, आपको हम बता देते हैं ताकि उनको आप ध्यान में रखिएगा। थोड़ा बिजी हो गया है वेबसाइट तो इसीलिए थोड़ा वेट करना पड़ता है। बाकी के अन्य जो छात्र हैं, दो नया नोटिफिकेशन है, एक मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स का, मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स का डिस्ट्रिक्ट चयन करना है, संस्कृत के लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, जिन छात्रों का रोल नंबर है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जरूर जाइएगा। ये कैंसिलेशन हुआ था संस्कृत का, उसके रिगार्डिंग है। और फिर यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट चयन करने के लिए संस्कृत और इकोनॉमिक्स का भी है, तो इसका भी पहले ही हमने चर्चा कर दिया था, इसको ध्यान में रखिएगा। तो दो नया नोटिस यहाँ पर हम लोग को देखने को मिल रहा है, संस्कृत का और एक आपका मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स का, तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। यहाँ पर ये मतलब कि ये पेज खुल नहीं रहा है, हम क्या करेंगे, इसका जो लिस्ट है कि किन किन छात्रों का मतलब किन किन रोल नंबर है, आप जेएसएससी की वेबसाइट पर भी आएगा तो वहाँ पर भी मिल जाएगा, हम टेलीग्राम पर भी इसका अपलोड कर देंगे, आप वहाँ पर देख लीजिएगा। किस डेट को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वो सारी चीज़ उसमें मेंशन है, कोई दिक्कत नहीं होगा। बाकी जो भी छात्र डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाइएगा तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाते वक्त आपका जितना भी एजुकेशनल सर्टिफिकेट है सारे जाति आवासीय अगर लागू होता है तो उसे भी लेके जाइएगा, या फिर अन्य डॉक्यूमेंट है जरूर लेके जाइएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ले जाते वक्त आपको तीन पेज का जो फॉर्म जारी किया गया है उसको आपको लेके जाना है, भर के जाना है, और लास्ट वाला जो कॉलम रहता है उसको तो वहीं पर सिग्नेचर और डिक्लेरेशन वगैरह वहीं पर करना होता है, तो लास्ट वाला जो कॉलम है उसको छोड़ दीजिएगा। इसके अलावा इसमें डिस्ट्रिक्ट चयन करने के लिए एक पेज होगा, वो भी आप भर के जाइएगा। बाकी तो ऑनलाइन डिस्ट्रिक्ट चयन करना ऑप्शन दिया जाता है, तो ये सारी प्रक्रिया आपको पूरा करना है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट अपडेट थे जो आज हमने यहाँ पर चर्चा किया है, जो कि JSSC TGT 2016 से संबंधित है, इसको ध्यान में रखिएगा। अब फाइनली आपका बहुत सारे छात्र जो हैं जिनका इसमें चयन नहीं हो पा रहा है, या फिर बहुत सारे छात्र आप पूछते हैं कि सर कि नया टीजीटी कब आएगा, जिनका चयन नहीं आया हुआ है तो अब तो न्यू न्यू टीजीटी के लिए वेट कर रहे हैं। और न्यू टीजीटी पहले भी हम बता चुके हैं कि जब तक ये 2016 वाला कंप्लीट नहीं होगा, क्योंकि इसको कंप्लीट होने के बाद ही पता चलेगा कि कितना पोस्ट अभी वैकेंट है जिस पर कि हमें नियुक्ति करनी है। तो वैकेंट तभी पता चल पाएगा जिसमें कि सारी नियुक्तियां होने के बाद ही। और ये नियुक्ति आप सवाल उठता है कब तक पूरा होगी, तो अगले मंथ तक, ऐसे तो मई जून तक ये पूरा होना था लेकिन नहीं हो पाया है। सुप्रीम कोर्ट का भी आदेश था कि तीन महीने के अंदर सारी नियुक्तियां को पूरा कीजिए, लेकिन जैसे आपको पता ही है किसी का कुछ मानना नहीं है, अभी तक ये प्रक्रिया चल रही है, लेकिन ये जल्दी प्रक्रिया पूरी होगी और नया टीजीटी आने वाला है। तो तैयारी आप करते रहिए जो भी छात्र है, क्योंकि भले ही इसमें लेट से आएगा लेकिन वैकेंसी तो आना निश्चित है। अगर आप तैयारी करते रहिएगा, रेगुलरिटी अगर बना रहेगा तो आपके लिए बिल्कुल ये पॉसिबिलिटीज़ रहेगा कि आपका एग्ज़ाम जो है क्लियर होगा। अब यहाँ पर जो छात्र क्लासेस इसके अंतर्गत करना चाहते हैं तो उसके लिए नया बैच जो है प्रारंभ हो चुका है, तो जल्द से जल्द जो है बैचेस को ज्वाइन कर लीजिए, जिसके अंतर्गत जो जिसके अंतर्गत अगर आप बैचेस को ज्वाइन करते हैं तो इसमें आपका ऑफर फीस चल रहा है और इसमें आपका टीजीटी, न्यू टीजीटी के लिए मात्र जो है आपका चार हज़ार आठ सौ रुपया, करीब पाँच हज़ार के लगभग जो है आपका फीस पड़ेगा सिर्फ पेपर टू का। दोनों पेपर करते हैं तो आपका सात हज़ार आपका टोटल फी रहेगा। इसके अलावा पीजीटी, जेटेट, सहायक आचार्य के लिए भी क्लासेस आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको सारा का सारा लाइव क्लास मिलेगा और हर एक लाइव क्लास का रिकॉर्डिंग भी आपको उपलब्ध कराया जाएगा। साथ ही इसमें क्लास हो गया, NOTES हो गया, टेस्ट हो गया, डाउट सेशन हो गए, नए प्रश्नों का कलेक्शन हो गया, TEST SERIES हो गया, सारी चीज़ें आपको उपलब्ध कराई जाती है। और ये कोर्स की वैलिडिटी एक ईयर, वन ईयर रहती है और अगर ज़रूरत पड़ने पर जो है उसको एक्सटेंड भी किया जाता है। जैसे कि पिछले साल से पीजीटी आया था, लेकिन पीजीटी एग्जाम जो कैंसिल हो गया दिसंबर में, अभी इस साल हो रहा है। तो जो छात्र पहले से कोर्स लिए हुए थे उनका एक्सटेंड कर दिया गया है, तीन महीने, चार महीने या छः महीने जितना ज़रूरत पड़ता है, एग्जाम के अकॉर्डिंग उसको एक्सटेंड भी किया जाता है। तो बहुत सारे छात्र ये पूछते हैं कि सर कि मान लीजिए एग्जाम नहीं हुआ या कैंसिल हो गया तो क्या मेरा कोर्स ख़त्म हो जाएगा? तो बिल्कुल नहीं, ज़रूरत के अनुसार उसको एक्सटेंड कराया जाता है, जिससे कि आप एग्ज़ाम तक अपनी संपूर्ण तैयारी कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। और रेगुलरिटी बना के रखिएगा, क्योंकि अगर आप कंटिन्यूटी बना कर नहीं रखते हैं तो चीज़ें आपको फिर से दोहरानी पड़ती है, फिर से जहाँ थे वहीं से आपको फिर से प्रारंभ करना पड़ता है। लेकिन अगर कंटिन्यूटी बना कर रखते हैं तो चीज़ें धीरे धीरे कंप्लीट होती है और फिर आपको सिर्फ रिवीजन करना और प्रैक्टिस करना बाकी रह जाता है। तो अभी से आप इस चीज़ को मेंटेन करके रखिएगा। बाकी और भी अन्य कोई अपडेट आएगा जेएसएससी के द्वारा, टीजीटी, न्यू टीजीटी, जेटेट या फिर अन्य किसी भी एग्जाम से संबंधित, आपको हमारे इसी चैनल पर सारे अपडेट मिलेंगे। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए वीडियो के साथ, नए अपडेट के साथ। Thank you everyone.